मैं Gita पर हाथ रखकर कसम खाती हूँ कि मैं जो कहूँगी सच कहूँगी और सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगी। आपको पता है, इसी तरह हमारे कोर्ट्स में Gita, कुरान, बाइबल और बाकी धार्मिक ग्रंथों को रखा जाता था और eyewitness के मतलब चश्मदीद गवाह के धर्म के हिसाब से उसे कसम खिलवाई जाती थी। पर आजकल कोई भी Gita या कुरान पर हाथ रखकर कसम नहीं खाता, तो जो फिल्मों में दिखाया जाता है वो आजकल practice नहीं किया जाता। इतनी यूनिक practice India में आखिर स्टार्ट कैसे हुई, इसकी हिस्ट्री क्या थी और किस रीजन की वजह से इस practice को खत्म किया गया। तो देखिए, भारत में मुगलों के शासन के वक्त religious books पर, धार्मिक ग्रंथों पर हाथ रखकर कसम खाने की प्रथा शुरू की गई थी, क्योंकि उस टाइम पे लोगों का अपने धर्म के प्रति काफी झुकाव था और ये माना जाता था कि अगर कोई भी भारतीय अपने धार्मिक ग्रंथ पर हाथ रखकर कसम खा रहा है तो फिर वो झूठ नहीं बोलेगा। यही सेम फंडा, यही सेम लॉजिक Britishers भी अडॉप्ट कर लेते हैं और इस चीज़ के लिए भी वो वही करते हैं जब वो हर चीज़ के लिए करते हैं। अब Britishers क्या करते थे, हर चीज़ के लिए लॉ तो बनाते थे, तो इसके लिए उन्होंने बनाया Indian Oaths Act of 1873, जो हर Indian कोर्ट में यूनिफॉर्मली फॉलो होने लगा। इनफैक्ट इंडिपेंडेंस के भी कई साल बाद तक इस लॉ को फॉलो किया जाता था। 1950s, 1960s तक हिंदूज Gita पर रखकर, मुस्लिम्स कुरान पर, क्रिश्चियन बाइबल की, पारसी ज़ेंद अवेस्ता, हर धर्म का इंसान अपनी धार्मिक ग्रंथ की कसम खाता था इंडिपेंडेंस के बाद तक। ये पूरा सिलसिला खत्म हुआ 1969 में, जब Law Commission ने अपनी 28th Law Report में 1873 के इस लॉ में कुछ रिवैम्प करने के लिए सजेशंस दिए, कुछ रिकमेंडेशंस दिए और इन्हीं सुझाव, इन्हीं सजेशंस के चलते 1873 के इस लॉ की जगह आया Oaths Act of 1969, जो अभी तक फॉलो किया जाता है। अच्छा, ये जो पूरे चेंजेस थे ये क्यों लाए गए थे? सिस्टम को और यूनिफॉर्म और सेक्युलर बनाने के लिए, ताकि देश का हर इंसान अलग-अलग किताबों पे हाथ रखकर कसम ना खाए, शपथ ना ले, बल्कि एक ही तरीके से सब शपथ ग्रहण करे। तो अब आप क्या कहेंगे कि मैं ईश्वर को साक्षी मानकर ये कसम खाती हूँ कि मैं जो कहूँगी सच कहूँगी और सच के सिवाय कुछ नहीं कहूँगी। अच्छा, एक और बात, अगर कोर्ट में 12 साल या उससे छोटा कोई बच्चा आता है तो उससे किसी भी तरीके की कोई कसम नहीं खिलवाई जाती। अब एक क्वेश्चन आप आंसर करिए, क्या होगा अगर कोई जानबूझकर झूठ बोलता है या झूठी कसम खा लेता है? जैसे छोटे में हम सब ने गेम्स खेलते और झूठी कसम नहीं खाई होती है कि नहीं नहीं मैं तो आउट नहीं हुआ, तू अपना देख ले। अच्छा, आपने नहीं खाई, मैंने तो खाई है। क्या होगा अगर कोर्ट में कोई झूठा evidence देता है, झूठी कसम खाता है? तो ये बता दो कि एक punishable offence है IPC के Section 193 के अंदर, जो ये कहता है कि वो इंसान जो झूठ बोल रहा है, झूठी कसम खा रहा है या झूठा evidence प्रेजेंट कर रहा है कोर्ट का वर्डिक्ट बदलने के लिए, तो उसे 7 साल तक की सजा सुनाई जा सकती है, उसे 7 साल तक के लिए जेल हो सकती है फाइन के साथ साथ। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने ये जाना कि आजकल कोई भी Gita या कुरान पर हाथ रखकर कसम नहीं खाता, तो जो फिल्मों में दिखाया जाता है वो एक्चुअल कोर्ट practice नहीं है। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर हाँ तो इसे प्लीज लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। That's it for now. See you in the next class. Bye bye.